Bihar police पर वहां एफ I R किया जाना, कोई अपराधी थे, क्रिमिनल थे, चोरी करने गए थे, डकैती करने गए थे, किस तरह से उनके सरकारी काम में बाधा डाल दिया? उनके गाड़ी के सामने लेटे थे क्या? उनका रास्ता अवरुद्ध किए थे क्या? किसी अफसर को दफ्तर में जाने से मना किए थे क्या? वहां धरना प्रदर्शन कर रहे थे क्या? किस तरह से उनको बाधित कर दिया? अनुसंधान को साबित कर पाएंगे कोर्ट में? ये गलत है।
तो सर क्या कोर्ट में जाना?
नहीं, हम लोग अपना तय करेंगे, हम अपने वकील से सलाह लेकर के आगे कार्रवाई करेंगे। लेकिन सवाल है कि पूरे देश में इमेज क्या बन रही है मुंबई पुलिस की, विलेन की तरह। ये इमेज बना कौन रहा है? वो खुद अपना बना रहे हैं, उनको सोचना चाहिए। सी पी को मुंबई के क्या कर रहे हैं वो?
सर आपसे कोई बातचीत हुई है?
नहीं, मेरे से तो कोई कम्युनिकेशन चैनल सारा ठप है। यहां से पुलिस से वहां के पुलिस वाले बात नहीं कर रहे, बड़े पदाधिकारी बड़े पदाधिकारी से बात इतनी ही नहीं बात है। बात यह है कि एस एस होम भी वहां के एस एस होम से संपर्क नहीं कर पा रहे। और पूरे देश की आवाम की आज एक ही चिंता है, जिस तरह से मुंबई पुलिस, देखिए मैंने मुंबई पुलिस के खिलाफ कुछ नहीं बोला उस दिन तक जिस दिन तक हमारे अधिकारी को, I P S अधिकारी को रात में मध्य रात में कैदी के तरह क्वारंटीन नहीं किया गया, उसके पहले तक मैं उनकी बा, उनका बाबा उनकी उनको शाबाशी देता रहता था, उनका जिंदाबाद करता रहता था। लेकिन हमारे कहने का मतलब ये पूरे देश के अवाम अब सोचने लगी है, जानने लगी है कि इस केस के पीछे जरूर कोई गहरी साजिश है, गहरा राज है, और पूरे देश की अवाम जानना चाहती है कि सच्चाई क्या है। मेरा अपनी बात छोड़ दो, पूरे देश को, जनता को अब यह लगने लगा है मुंबई पुलिस से ये केस, इस केस में इंसाफ नहीं मिल सकता और bihar पुलिस को वो करने नहीं देंगे। इसलिए अब सी बी आई को इंसाफ करना चाहिए। मुझे लगता है कि मुंबई पुलिस को खुद सामने आकर के और इसको स्वीकार कर लेना चाहिए और स्वेच्छा से अपने सरकार से अनुमति लेकर के इस केस को हवाले कर देना चाहिए सी बी आई का, ताकि और दुनिया का जो जो मन में जो दुनिया के मन में जो बहुत ही एक बुरी भावना मुंबई पुलिस के प्रति बन रही है, वो कम से कम उस दाग से वो छूट जाए। मुंबई पुलिस पर बहुत दाग लग चुका, बहुत बदनामी हो चुकी, अब बहुत शक उन पर गहरा हो गया है। अगर वो सत्य के साथ हैं तो उनको खुद इससे किनारा कर लेना चाहिए और सी बी आई को इसका अनुसंधान करने देना चाहिए।
क्या covid नाइनटीन की वजह से आपकी पढ़ाई भी थम गई है? ईस्टर्न इंडिया का सबसे विश्वसनीय नाम मेंटोर्स एडुसर्व आपके लिए लाए हैं मी डिजिटल। ये सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस नहीं है, ये है एक वर्चुअल क्लासरूम प्रोग्राम। आपको मिलेंगी क्लासरूम कोर्स की ऑलमोस्ट सारी फैसिलिटीज। अपने राज्य में ही रहकर बेहतरीन तैयारी करने के लिए मी डिजिटल से जुड़कर अपनी पढ़ाई ऑनलाइन करें और कोरोना वायरस की स्थिति सामान्य होने के बाद इसे रेगुलर क्लासरूम में कन्वर्ट कर लें। मी डिजिटल को गूगल प्ले स्टोर से आज ही फ्री डाउनलोड करें।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए M U Z news और ताज़ा update पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।